नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके channel one nation one exam पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग 2019 के जनवरी माह में जो पेपर हुआ था उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के लिए सुपर टेट का, उसमें गणित के पोर्शन को सॉल्व करेंगे जो 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स के पूछे जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं जो है बी के किस किस मान के लिए असमिका b square plus eight b is greater than equal to nine b plus चौदह सत्य है। For what value of b the inequality b square plus eight b is greater than equal to nine b plus fourteen is correct. ठीक है, तो इसको हम ऑप्शन से करते हैं, आप इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना के भी सॉल्व कर सकते हैं, पर इस पर्टिकुलर जो इक्वेशन दिया हुआ है इसमें दिक्कत आएगी तो हम ऑप्शन से कर लेते हैं। तो ऑप्शन में पहला ऑप्शन दिया हुआ है बी का मान क्या हो सकता है, माइनस पाँच के बराबर या उससे ज़्यादा हो सकता है, जैसे कि माइनस चार, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन, चार। चार तक इसलिए लिखेंगे क्योंकि इसी ऑप्शन में दूसरी कंडीशन है कि बी का मान जो हो वो चार के बराबर या इससे छोटा होगा। तो अब हम इसमें से किसी भी नंबर को ले लेते हैं जो बी की वैल्यू हो जाएगी। तो बी की वैल्यू हम जीरो मान लेते हैं। तो बी का अगर वैल्यू जीरो मानेंगे, बी का मान जीरो मानेंगे तो क्या हो जाएगा, सॉल्व कर लेते हैं। तो बी स्क्वायर यानी जीरो का स्क्वायर जीरो हो जाएगा, प्लस एट बी यानी एट गुणे जीरो यानी ये भी जीरो हो जाएगा, तो पूरा बायां पक्ष जीरो हो जाएगा, is greater than equal to, अब दाएं पक्ष में देखते हैं तो नौ बी यानी ये भी जीरो हो जाएगा और बच जाएगा चौदह। तो क्या जीरो चौदह से बड़ा है, तो नहीं है, तो पहला ऑप्शन कैंसिल। अब इसी प्रकार से तीसरा ऑप्शन लेते हैं जिसमें कह रहा है बी का जो मान है वो माइनस चार के बराबर है या उससे बड़ा है, जैसे कि माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच तक इसलिए लिखेंगे क्योंकि तीसरे ऑप्शन में ही दूसरी कंडीशन है कि बी का जो मान है वो पाँच के बराबर या उससे छोटा होना चाहिए। तो यहाँ पे भी बी का वैल्यू जो होगी या बी का मान हम जीरो ही ले सकते हैं, तो इससे भी ये आ जाएगा जो सत्य नहीं है या इस इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। अब हम देख लेते हैं दूसरा ऑप्शन। दूसरे ऑप्शन में बी का जो मान है वो पाँच के बराबर या पाँच से ज़्यादा है, जैसे कि छः, सात, इसी प्रकार से इन्फिनिटी तक। और दूसरी कंडीशन है कि बी का मान जो है वो माइनस चार के बराबर या उससे छोटा है, जैसे कि माइनस पाँच, माइनस छः। ठीक है, अब हम इसमें से किसी को भी बी का मान मान लेते हैं, तो बी का मान मानते हैं हम पाँच, तो पाँच का स्क्वायर यानी पच्चीस प्लस आठ बी, ये बी माना है पाँच, तो आठ पचे चालीस is greater than equal to नौ पचे पैंतालीस प्लस चौदह। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो बाएं पक्ष में आएगा पैंसठ और दाएं पक्ष में आएगा उनसठ, तो पैंसठ उनसठ से बड़ा है, तो ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है 82, संलग्न चित्र में यदि A B plus A C बराबर फाइव ए डी है तथा ए सी माइनस ए डी बराबर आठ है तो आयत ए बी सी डी का क्षेत्रफल ज्ञात करिए। तो क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है एल इंटू बी, तो हम इसको एल मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं और ये डायगोनल है तो डी मान लेते हैं, ठीक है। और आयत की बात हो रही है तो आयत में क्या होता है, सभी कोण जो होते हैं वो नब्बे डिग्री के होते हैं। तो ये हमारा बन गया राइट एंगल ट्रायंगल। और राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगता है जिसका फॉर्मूला आता है होता है कर्ण का स्क्वायर, कर्ण यानी डी का स्क्वायर बराबर एल का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर। तो एक और इक्वेशन आ गई, ठीक है, और दो इक्वेशन पहले से दिया हुआ है तो इसी इक्वेशनों से हम सॉल्व करेंगे। तो जैसा कि दिया हुआ है A B plus A C बराबर पाँच ए डी, तो ए बी हमने क्या माना है एल, तो हो जाएगा एल प्लस डी बराबर पाँच बी। यहाँ से आ जाएगा डी का मान डी बराबर पाँच बी माइनस एल। अब हम यहाँ पे पुट कर देंगे तो डी यहाँ पे स्क्वायर है तो पाँच बी माइनस एल का स्क्वायर हो जाएगा। तो स्क्वायर करने पे क्या हो जाएगा, A square plus B square minus two A B, यानी हो जाएगा पच्चीस B square plus L square minus two A B यानी टेन बी एल, और बराबर दाएं पक्ष में वही रहेगा L square plus B square. तो दाएं पक्ष में एल स्क्वायर है, बाएं पक्ष में भी एल स्क्वायर है, तो आपस में कैंसिल हो जाएगा। फिर यहाँ दाएं पक्ष में बी स्क्वायर है, जिसको बाएं पक्ष में लाएंगे तो पच्चीस में से एक बी स्क्वायर घट जाएगा तो हो जाएगा चौबीस बी स्क्वायर। और अब हम टेन बी एल को दूसरी तरफ भेज देंगे क्योंकि इस तरफ निगेटिव है तो हो जाएगा दाएं पक्ष में टेन बी एल पॉजिटिव का। अब हम बी से बी कैंसिल कर सकते हैं और दो से कैंसिल कर सकते हैं, दो बारह हज़ार चौबीस, तो बारह बी बराबर पाँच एल आ गया, ठीक है। अब हम जो तीसरी क्वेश्चन दी हुई है उसको सॉल्व कर लेते हैं। तो A C minus A D बराबर आठ दिया हुआ है, तो ए सी क्या है, डी है, डी माइनस बी बराबर आठ है, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, यहाँ पे भी हम डी का मान रख देते हैं फाइव बी माइनस एल, तो यहाँ आ जाएगा five B minus five B minus L और माइनस बी पहले से है बराबर आठ। तो फाइव बी में से एक बी घट जाएगा तो फोर बी बराबर फोर बी माइनस एल बराबर आठ आ जाएगा, जिसको हम सॉल्व करेंगे तो चार बी बराबर, इसको हम दूसरी तरफ भेज देंगे तो आठ प्लस एल आ जाएगा। तो चार बी की जगह हम आठ प्लस एल लिख सकते हैं और तो हम इसको क्या बना लेते हैं चार बी, तो बारह को क्या लिख सकते हैं तीन गुणे चार, तो हो जाएगा यह तीन गुणे चार बी। और अब हम चार बी की जगह क्या लिख सकते हैं आठ प्लस एल, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं, यहाँ पे इसकी जगह पे लिख सकते हैं आठ प्लस एल, तो आठ लिखेंगे आठ प्लस एल, ठीक है। तो आठ तरीके चौबीस प्लस एल है तो थ्री एल हो जाएगा, थ्री एल को उधर ले जाएंगे तो घट जाएगा और बच जाएगा टू एल, तो हो जाएगा।
इधर क्या बचा, आठ त्रिके चौबीस, चौबीस बराबर टू एल, ठीक है। तो यहाँ से कैंसिल हो जाएगा तो एल बराबर आ जाएगा बारह, ठीक है। एल बारह आ गया। अब हम यहाँ पे एल की जगह बारह रख सकते हैं, ठीक है। तो बारह से बारह कैंसिल, तो बी आ गया पाँच। और आयत में क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, एल इंटू बी, एल आ गया बारह, बी आ गया पाँच, तो बारह पच्चीस साठ, जो ऑप्शन सी में है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि दो शंकुओं की ऊंचाइयों का अनुपात दिया हुआ है एक अनुपात चार, तो शंकु की ऊंचाई है तो एच अनुपात एच टू मान लेते हैं, जो दिया हुआ है एक अनुपात चार। फिर उनके व्यासों का अनुपात दिया है, यानी डायमीटर के अनुपात दिया हुआ है डी वन अनुपात डी टू बराबर चार अनुपात पाँच, ठीक है। फिर आपसे आयतनों के, फिर उनके आयतन का अनुपात पूछ रहा है, तो आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, और दो आयतनों का अनुपात पूछ रहा है तो पहले वाले को आर वन एच वन मान लेते हैं, दूसरे को एक बटे तीन पाई are to का स्क्वायर एच एच टू मान लेते हैं, ठीक है। तो अब फॉर्मूले में आर है यानी रेडियस है और हमें दिया हुआ है डायमीटर, तो इसको हम रेडियस में बदल लेते हैं, तो डायमीटर का आधा होता है रेडियस, तो दोनों का आधा कर देंगे तो चार का आधा दो आ जाएगा, पाँच का आधा पाँच बटे दो आ जाएगा। अब हम जो इसमें कांस्टेंट है वो कैंसिल कर देते हैं, तो ऊपर बच गया R one square H one, नीचे बच गया R two square H two. R one का मान रख देते हैं वो है दो, दो का स्क्वायर हो जाएगा चार, एच वन का मान रख देते हैं, एच वन है एक तो हो जाएगा एक। ऐसे ही are to का मान रखते हैं तो are to है पाँच बटे दो, पाँच बटे दो का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस बटे चार आ जाएगा, और एच टू का मान है चार, तो चार से चार कैंसिल हो जाएगा तो आ जाएगा चार बटे पच्चीस यानी चार अनुपात पच्चीस। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, प्रथम नौ प्राकृतिक अभाज्य संख्याओं का औसत है, यानी the average of first nine natural prime number is. तो नौ प्राकृतिक अभाज्य संख्याएं पहले लिख लेते हैं शुरू की। तो प्राकृतिक अभाज्य संख्याएं क्या होती हैं, जिनके सिर्फ दो फैक्टर हों, जैसे दो के दो फैक्टर होते हैं, एक और दो, ठीक है। इसी प्रकार से हो जाएगा तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस, ठीक है। और अब हमें इसका औसत निकालना है, तो औसत निकालने के लिए हम सभी संख्याओं को जोड़ देते हैं, बटे में जितनी संख्याएं हैं उतने से भाग दे देते हैं। तो नौ संख्याएं हैं तो नौ से भाग कर देंगे इसी को जोड़ के, तो जोड़ने पे आएगा सौ, सौ बटे नौ हो जाएगा इसका आंसर। जो ऑप्शन में नहीं दिया है तो हम इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में भी लिख सकते हैं। क्या लिखेंगे, तो नौ से ये जाएगा ग्यारह बार में निन्यानवे तक, बच गया एक, तो रिमाइंडर ऊपर लिखते हैं एक बटे में नौ, तो ये आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन डी में दिया हुआ है। अगला प्रश्न है, रूट में दो हज़ार नौ सौ सोलह की जो मान है वो चौवन दिया हुआ है और आपसे इस, इस इनका मान पूछ रहा है। तो जब भी रूट में दो संख्याओं के पहले डेसिमल लगा रहता है तो जब रूट से हटाएंगे तो एक संख्या पर डेसिमल आ जाएगा, तो इसका मान हो जाएगा पाँच दशमलव चार। ठीक है, इसी प्रकार इसमें क्या दिया हुआ है, चार संख्याओं के पहले डेसिमल है तो दो संख्या के पहले आ जाएगा। ठीक है, तो हमारे पास दो संख्या कौन सी है, उनतीस सोलह का रूट चौवन दिया ही है, तो इनके पहले एक डेसिमल लग जाएगा। इसी प्रकार यहाँ पे छः संख्याओं से पहले है तो क्या करेंगे हम तीन संख्याओं से पहले दशमलव लगा देंगे जब रूट से हटाएंगे। इसी प्रकार यहाँ पे आठ संख्याओं से पहले डेसिमल लगाए तो जब रूट हटाएंगे तो चार संख्याओं से पहले डेसिमल लग जाएगा। अब हम इसी को जोड़ लेते हैं, तो यहाँ चार, यहाँ नौ, यहाँ भी चार पाँच नौ, यहाँ भी चार पाँच नौ और यहाँ डेसिमल है तो डेसिमल और यहाँ पाँच, तो यही आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन ए में दिया हुआ है। अगला प्रश्न है, तीन संख्याओं का योग जो है वो अंठानवे है। ठीक है, यदि पहली और दूसरी संख्या का अनुपात जो है, पहली दूसरी का अनुपात जो है वो दो अनुपात तीन है और दूसरी और तीसरी का अनुपात क्या है वो है पाँच अनुपात आठ। ठीक है, ठीक है, ये हमने लिख लिया। अब क्या करना होता है, जहाँ पे ब्लैंक ब्लैंक जगह है वहाँ पे उसके बगल वाले ही लिख देते हैं। तो यहाँ पे भी आ जाएगा तीन, इसी प्रकार से यहाँ पाँच के बगल में पाँच आ जाएगा और अब हम इसको गुणा कर लेंगे तो दो पच्चे दस यानी ए का मान आ गया दस, बी का आ गया पंद्रह और सी का आ गया चौबीस। ये अनुपात में है तो अब हम इसको जोड़ेंगे तो आएगा उनचास। ठीक है, अनुपात में कब लिखा जाता है, जब कुछ इनके बीच का कैंसिल हो गया होता है। ठीक है, तो अनुपात में अनुपात को जोड़ने पे उनचास आ रहा है जिसकी वास्तविक वैल्यू अंठानवे है। ठीक है, यानी एक का वैल्यू यहाँ से कैंसिल हो जाएगा तो एक का मान दो है तो पंद्रह का मान हो जाएगा तीस। अगला प्रश्न देखते हैं जिसमें कह रहा है कि यदि आर त्रिज्या के वृत्त के अंतर अंतर्गत एक समषटभुज विनिर्मित हो तो उसका परिमाप ज्ञात करना है। If a regular hexagon is inscribed in a circle of radius R then its perimeter is. तो समषटभुज देख लेते हैं वृत्त के अंतर्गत, ये वृत्त हो गया, इसके अंतर्गत हो जाएगा समषटभुज यानी जिसकी छह भुजाएं हों। ठीक है, इसकी जो त्रिज्या है वो दिया हुआ है आर, ये सेंटर है, ये त्रिज्या आर दिया हुआ है। तो आपको पता होगा समषटभुज में क्या होता है, वृत्त के अंदर जब होता है तो या तो आप ये भी समझ सकते हैं कि ये जो होता है ये पूरा कोण होता है 120 का, और जब इसके अंदर रेडियस बनती है तो ये 60 60 इक्वली डिवाइड करता है, तो ये 60 ये 60, इसी प्रकार से ये भी आर हो जाएगा और ये भी 60 बनता है तो ये भी आर हो जाएगा, तो ये सारे आर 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 आ जाएंगे। और परिमाप का मतलब होता है कि सबू सभी भुजाओं का योग। ठीक है, तो छः बार आर है तो छः आर इसका आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, किसी त्रिभुज के अंतःकेंद्र को सुनिश्चित किया जाता है। तो कोई त्रिभुज है, इसके जो अंतःकेंद्र हैं ये सुनिश्चित किया जाता है इसके कर्णों के अर्धकों से, यानी यह कोणों के अर्धकों से। ये कोण है तो इसको इक्वली इक्वली बाइसेक्ट करेगा इसका एंगल बाइसेक्टर। तो ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा, एंगल बाइसेक्टर या कोणों के अर्धकों से। अगला प्रश्न है, एक हज़ार एक का क्यूब का मान क्या होगा? तो एक हज़ार एक को हम ब्रेक कर सकते हैं, एक हज़ार प्लस एक का होल क्यूब हो जाएगा। अब ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला लगा देंगे, जो होता है A cube plus B cube plus three A B और ब्रैकेट में ए प्लस बी। ठीक है, ए क्यूब यानी ये ए है तो इसका क्यूब करेंगे तो तीन जीरो है तो नौ जीरो हो जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। फिर बी, बी का क्यूब यानी एक का क्यूब एक ही होता है, फिर थ्री ए बी यानी थ्री गुणे ए क्या है इतना है तो तीन हज़ार आ जाएगा, तो प्लस तीन हज़ार और ब्रैकेट में ए प्लस बी है तो इसको जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, एक हज़ार एक आ जाएगा। ठीक है, अब हम इससे इसको गुणा कर लेंगे और एक जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा तीन जीरो जीरो तीन जीरो जीरो एक। ठीक है, जिसको हम इसमें जोड़ेंगे तो ये सात अंक है तो सात अंकों के बाद से इसी को लिख देंगे तो आ जाएगा एक जीरो जीरो तीन जीरो जीरो तीन जीरो जीरो एक। ठीक है, यही आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन सी में दिया हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या नब्बे। यदि किसी संख्या का बीस परसेंट जो है वो एक सौ बीस है, तो एक संख्या है एक्स, उसका बीस परसेंट जो है वो एक सौ बीस है। ठीक है, तो बीस पच्चीस सौ, अब हम पाँच से उधर गुणा करेंगे तो एक्स का मान आ जाएगा बारह पाँच साठ यानी छः सौ। तो कह रहा उसी संख्या का एक सौ बीस परसेंट यानी इसी का एक सौ बीस परसेंट निकाल लेते हैं, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, भरछक बहत्तर हो जाएगा और एक जीरो है तो एक जीरो लगा देंगे तो सात सौ बीस आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से छोटी भिन्न संख्या कौन सी होगी? तो आप इसका गैप देख सकते हैं, गैप में जिसमें सबसे ज़्यादा गैप होगा वही सबसे छोटी संख्या होगी। तो पाँच और छः के बीच में गैप क्या है, एक का उन्नीस और छत्तीस के बीच गैप क्या है, सत्रह का, तो सबसे ज़्यादा गैप इसी में है तो यही आंसर हो जाएगा। इसके अलावा आप चाहें तो डायरेक्टली डिवाइड भी कर सकते हैं, ग्यारह से छः को भाग देंगे तो आ जाएगा दशमलव पाँच, इसी प्रकार से अट्ठारह से तेरह को देंगे तो आ जाएगा दशमलव सात, और ऐसी बाईस से जब पंद्रह को देंगे तो आ जाएगा दशमलव छः, उन उन्नीस को छत्तीस से देंगे तो आ जाएगा दशमलव पाँच, और फिर छः को पाँच से देंगे तो आ जाएगा दशमलव आठ। अब दो बार सबसे छोटा क्या आ रहा है, दशमलव पाँच आ रहा है, लेकिन दो बार आ रहा है तो एक स्टेप और करेंगे, एक डिजिट तक और करेंगे तो ग्यारह से छः को करेंगे तो यहाँ आ जाएगा दशमलव पाँच चार, यहाँ आ जाएगा दशमलव पाँच दो, तो यही आंसर हो जाएगा उन्नीस बटे छत्तीस, जो ऑप्शन डी में दिया हुआ है। अगला प्रश्न है, एक आयत की लंबाई जो है वो पच्चीस प्रतिशत दी हुई है, पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है, यानी पच्चीस प्रतिशत को हम क्या लिख सकते हैं, पच्चीस बटे सौ, जिसको हम काटेंगे तो हो सकता हो, हो जाएगा एक बटे चार, ठीक है, यानी एक बटे चार हो जाएगा जो हम पच्चीस प्रतिशत को लिख सकते हैं। इसकी वृद्धि हो जाती है, यानी शुरुआत में चार रहा होगा, इस पर चार का पच्चीस परसेंट क्या होगा, एक होगा, यानी एक की वृद्धि हो जाती है, तो चार था पाँच हो गया। तो चौड़ाई में कितने प्रतिशत घटा दिया जाए कि क्षेत्रफल एक समान हो, तो ये लेंथ की बात हो गई, ये ओल्ड हो गया, ये न्यू हो गया, ठीक है। ये अब ब्रेथ की बात करेंगे तो हम यहाँ क्या रखें, उसके बाद क्या चेंज करेंगे कि यहाँ जो एल इंटू बी होगा इसमें कोई बदलाव नहीं होगा। तो ऐसे प्रश्नों में हम डायरेक्ट इसको चेंज कर देते हैं, यानी पाँच यहाँ है तो पाँच यहाँ आ जाएगा, चार यहाँ आ जाएगा। अब हम देख सकते हैं चार पंचे बीस, एल इंटू बी होता है, फिर पाँच चौके बीस, तो नो चेंज आ रहा है, ठीक है, यानी पाँच रहा होगा उसके बाद चार हो जाएगा, तो पाँच से चार हो रहा है, यानी एक घट रहा है, किससे घट रहा है, पाँच से, गुणे सौ हो जाएगा। तो अब हम पाँच से सौ को काटेंगे तो बीस प्रतिशत आंसर आ जाएगा। एक और तरीका है सक्सेसिव डिस्काउंट से भी आप निकाल सकते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है x plus y plus x y by hundred, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं जो है एक दशमलव दो सात पे बार लगा है, तो इसको हम लिख सकते हैं एक प्लस दशमलव दो सात की बार, ठीक है। जब दशमलव हटाएंगे और बार लगा रहता है तो इसके नीचे जितने संख्याओं पे लगा है उतनी बार नौ आ जाता है। अब हम देखते हैं किससे कैंसिल हो रहा है, तो नौ त्री सत्ताईस, नौ ग्यारह जा निन्यानवे, ठीक है। अब आ गया एक प्लस तीन बटे ग्यारह, तो इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा चौदह बटे ग्यारह और यही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, एक घन चक्रवृद्धि ब्याज की दर से पंद्रह वर्षों में दो गुना हो जाता है, ठीक है, तो यह आठ गुना हो जाएगा। तो ऐसे प्रश्नों में गुना एक साइड लिखते हैं, वर्ष एक साइड लिखते हैं, तो दो गुना हो जा रहा है पंद्रह वर्ष में, ठीक है। आठ गुना करना है कितने वर्षों में, तो आठ को हम क्या लिख सकते हैं, इसी के टर्म में हम लिखना होता है तो दो की घात तीन लिख सकते हैं। तो ये जो घात आती है इसको इससे गुणा कर देते हैं तो आ जाएगा पंद्रह तिया पैंतालीस, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा पैंतालीस। अगला प्रश्न देखते हैं नाइन्टी फाइव, जिसमें ए की घात एक्स बराबर वाई की घात वाई बराबर सी की घात जेड तथा बी स्क्वायर बराबर ए सी है, तो वाई का मान ज्ञात करना है, तो इसके बराबर हम के मान लेंगे। तो यहाँ से आ जाएगा ए की घात एक्स बराबर के हो जाएगा, ए की घात एक्स बराबर के हो जाएगा। तो एक्स को दूसरी तरफ भेजेंगे तो ए की वैल्यू हो जाएगी के की घात एक बटे एक्स। इसी प्रकार से बी की वैल्यू हो जाएगी के की घात एक बटे वाई, सी की वैल्यू हो जाएगी के की घात एक बटे जेड। अब हम दूसरे इक्वेशन में इसी को पुट कर देते हैं, तो बी स्क्वायर है यानी इसका स्क्वायर हो जाएगा, तो के की घात तो हो जाएगी दो बटे वाई बराबर ए सी है, तो ए क्या है, के की घात एक बटे एक्स और सी क्या है, के की घात एक बटे जेड, ठीक है। अब जो जब आधार समान होते हैं तो घातें जुड़ जाती हैं, तो घात जुड़ जाएगी तो एक बटे एक्स प्लस एक बटे जेड हो जाएगा और बाएं पक्ष में के की घात दो बटे वाई हो जाएगा। अब बाएं पक्ष में अगर आधार के है, दाएं पक्ष में भी के है, तो हम इसकी पावर जो है वो आपस में इक्वल लिख सकते हैं। तो दो बटे वाई बराबर हो जाएगा एक बटे एक्स प्लस एक बटे जेड। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो यहाँ एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आ जाएगा एक्स एक्स जेड, ठीक है, एक्स जेड एलसीएम आ जाएगा और ऊपर हो जाएगा जेड प्लस एक्स। अब हमें यहाँ से वाई का मान ज्ञात करना है तो वाई को इधर भेज देंगे, ये इधर आ जाएगा और ये नीचे आ जाएगा। तो टू एक्स जेड बटे में जेड प्लस एक्स बराबर वाई हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं जिसमें x square minus y square minus nine z square plus six y z का गुणनखंड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हैं सिक्स वाई जेड लिखा हुआ है, यानी यहाँ पे ध्यान से देखें तो a square plus b square minus two a b बन रहा है। तो हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर यहाँ लिखते हैं और माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये बन जाएगा वाई स्क्वायर, ठीक है। माइनस कॉमन ले लिया तो ये जो नाइन के बगल में माइनस लिखा है वो प्लस हो जाएगा और नाइन को हम क्या लिख सकते हैं, थ्री एक्स का whole square, nine x square को लिख, नाइन जेड स्क्वायर को लिख सकते हैं, प्लस प्लस था, माइनस कॉमन ले लिया तो ये हो गया माइनस और ये है टू ए यानी वाई और बी यानी थ्री जेड, ठीक है। तो अब हो जाएगा एक्स स्क्वायर और ये बन रहा है a square plus b square minus two a b यानी वाई माइनस थ्री जेड का होल स्क्वायर, ठीक है। अब क्या हो जाएगा a square minus b square, तो a minus b minus b, ठीक है, ये माइनस से इधर गुणा होगा तो ये हो जाएगा प्लस का, ठीक है, तो ये आ जाएगा ए माइनस बी और ए प्लस बी, ठीक है, तो यही आंसर हो जाएगा, ठीक है, 96 का जो ऑप्शन सी में दिया हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं 97, एक, एक समलंब चतुर्भुज की समांतर भुजाओं की लंबाई ए और बी है, यानी एक ट्रपेजियम दिया हुआ है, ठीक है, इस प्रकार से, जिसकी भुजाएं ए और बी दिया हुआ है, इसकी असम असमांतर भुजाएं यानी ये और ये भुजा के जो मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा की लंबाई क्या होगी, तो इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है A plus B by two, जो ऑप्शन बी में दिया हुआ है। अगला प्रश्न है, किसी कक्षा के छः छात्रों की आयु निम्नवत है, ठीक है, तो आपको माध्यिका ज्ञात करना है, तो इसके लिए पहले हम असेंडिंग ऑर्डर या आरोही क्रम में लिखते हैं, तो आरोही क्रम हो जाएगा बारह, तेरह, चौदह, सोलह, अट्ठारह, उन्नीस, ठीक है। इसके बाद क्या करते हैं, जब इवन है तो मिडिल दो, दो टर्मों को जोड़ के दो से भाग कर देते हैं तो आ जाएगा पंद्रह। अगला प्रश्न देखते हैं जो है केंद्रीय प्रवृत्ति के तीनों मापों की आनुभविक संबंध है। तो डायरेक्ट फार्मूला होता है बहुलक बराबर बहुलक बराबर तीन माध्यिका माइनस दो माध्य, ठीक है। तो यहाँ पे सारे ऑप्शन प्लस में दिया हुआ है, तो ये जो माइनस वाला है इसको दूसरी तरफ ले जाएंगे तो प्लस में हो जाएगा, तो हो जाएगा बहुलक प्लस दो माध्य। तो बहुलक प्लस दो माध्य किस में है, इसमें है, तो ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, यदि किसी व्यक्ति के विक्रय मूल्य पर बीस परसेंट की हानि होती है, तो विक्रय मूल्य सौ मान लेते हैं, तो सौ का बीस परसेंट कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा, यानी बीस की हानि होती है, ठीक है। इतने की हानि हुई तो क्रय मूल्य पर प्रतिशत हानि क्या होगा, इतने की हानि हुई और ये सेलिंग प्राइस था तो कॉस्ट प्राइस क्या होगा, इसी में जोड़ देंगे तो कॉस्ट प्राइस एक सौ बीस आ जाएगा। अब इस पे हानि यही वाली निकालनी है, तो एक सौ बीस पे बीस की हानि ज्ञात करनी है, तो गुणे सौ हो जाएगा, तो बीस छक्के एक सौ बीस, अब आ जाएगा सौ बटे छः, जिसको हम लिख सकते हैं पचास बटे तीन, ठीक है। तो यही आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन फोर्थ में दिया हुआ है। तो दोस्तों आपके बीसों कम क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। इसके अलावा पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल से, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन पर क्लिक अवश्य करें। पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।